हेलो एवरीवन, आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छा ही होंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं food security and this is the ninth part of class 10th geography that is agriculture. इसमें हम लोग FOOD SECURITY का definition, challenges and its measures को हम लोग पढ़ने वाले हैं। क्या क्या प्रॉब्लम आ रहा है FOOD SECURITY डिस्ट्रीब्यूशन में और फूड इनसिक्योर कौन कौन है, साथ ही साथ में कौन सा कौन सा मेजर ले सकते हैं ताकि हम लोग का FOOD SECURITY एकदम अच्छे ढंग से चल सके। FOOD SECURITY से मतलब है दुनिया का कोई भी आदमी हो, कोई भी कोने में रहता हो और कोई भी समय में अगर उसको सफिशिएंट और सेफ न्यूट्रिशन वाले खाना मिल जाता है और जिसमें कि वो हेल्दी और एक्टिव लाइफ जी सके, उसी को FOOD SECURITY के नाम पे जाना जाता है। अब क्वेश्चन आता है कि फूड इनसिक्योर है कौन? फूड इनसिक्योर जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि नेचुरल डिजास्टर प्रोन एरिया है, नेचुरल डिजास्टर भरपूर मात्रा में आ रहा होगा, जैसे फ्लड, फेमिन, साइक्लोन, इस एरिया में आप लोग फूड इनसिक्योर रहते हैं। लोअर इनकम ग्रुप वाले इन लोग भी फूड इनसिक्योर रह सकते हैं। साथ ही साथ में आप लोग रिमोट एरिया में जान सकते हैं, जिस एरिया में आज भी डेवलपमेंट नहीं पहुंचा है, उन लोग भी फूड इनसिक्योर रह सकते हैं। तो दुनिया में दिखाई देता है और ख़ास करके India में तो ऐसा प्रॉब्लम होता रहता है। तो गवर्नमेंट्स ऑफ India ने टू मेजर्स लिया है टू फूड इनसिक्योर जो है उन उन लोगों को फूड प्रोवाइड करने के लिए टू जो कंपोनेंट्स है उसका कौन सा कौन सा है, number one public distribution system, number two buffer stock. देखेंगे नंबर वन में जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या है, गवर्नमेंट ऑफ India ने फेयर प्राइस शॉप के माध्यम से लोगों को रीजनेबल प्राइस में फूड पहुंचाता है। आप लोग जानते होंगे जैसे कि, अ, आप लोग का राइस हो, दाल, आप लोग का सॉल्ट, ये सभी चीज़ क्या करते हैं उन लोग अब महीने में दिया जाता है फेयर प्राइस शॉप के माध्यम से। आप लोग गवर्नमेंट ग्रोसरी शॉप मान सकते हैं उसको, कोई कोई जगह में सोसाइटी के नाम पे जाना जाता है। सोसाइटी मतलब जहां आप लोग रहते हैं वो वाले सोसाइटी नहीं है, जहां आप लोग को ये सब सामान मिलता होगा और भी रीजनेबल प्राइस में, यानी कि आप लोग राइस बोल सकते हैं तो एक रुपया में मिल जाए, ऐसे जगह में पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम दिया जाता है। लेकिन इसको दिया जाएगा किसको, जो बिलो पॉवर्टी लाइन में होते हैं, यानी कि बीपीएल फैमिली, बीपीएल कार्ड आप लोग जानते होंगे, इससे पहले इसको आप लोग अच्छे से पढ़े होंगे, इसमें जस्ट हम टच करेंगे। फिर एपीएल ग्रुप भी को भी कुछ मिलता है, जैसे कि आप लोग अगर बात, बात करें बीपीएल ग्रुप को वन रुपीज पर राइस मिल रहा है, तो उसी तरह एपीएल ग्रुप को थोड़ा और ज़्यादा प्राइस में मिलेगा। तो इस प्रकार टू कैटेगरी में बांट दिया जाता है, जिनको फूड इनसिक्योर रहते हैं तो उनको रीजनेबल प्राइस में बांटा जाता है। साथ ही साथ में सेकंड नंबर जो आता है, जो बफर स्टॉक के बारे में बात किया जा रहा है, यानी कि स्टॉक करके रखा जाता है। जैसे कि आप लोग अपने स्टोर रूम में स्टॉक करके रखते हैं, तो गवर्नमेंट अपने सामान क्या करता है, एफसीआई में क्या करता है, बफर स्टॉक जैसे आप लोग बोल रहे हैं उसमें स्टोर करके रखता है। एफसीआई का फुल फॉर्म क्या है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ India. वो बफर स्टॉक में संभाल के रखता है और ज़रूरत के समय से उधर फेयर प्राइस सब वाले ले जाते हैं और आप लोग के पास पहुंचाते हैं। आप लोग बोले तो जिन लोग के पास बीपीएल और एपीएल कार्ड धारी लोगों के पास पहुंचाते हैं। और ये एफसीआई जो है, आप लोगों को बता दूं, जो गवर्नमेंट ऑफ India ने एफसीआई में भी स्टॉक करके रखता है कौन सा, जैसे कि हायर एमएसपी दे दिया जाता है लोगों को, कैसे फार्मर लोगों को, यानी कि फूड इनसिक्योर ना रहने के लिए। एमएसपी जानते हैं मिनिमम सपोर्ट प्राइस, यानी कि कम से कम प्राइस में कैसे सामान को खरीदा जाता है, तो उधर लेकर स्टॉक करके रखा जाता है बफर स्टॉक में एफसीआई में। इस प्रकार का सिचुएशन करके गवर्नमेंट ऑफ India ने क्या करता है, FOOD security को दूर करने के लिए कोशिश करता है। लेकिन इतने में भी ख़त्म नहीं होता है, उसमें बहुत सारा प्रॉब्लम आता है, ऑब्स्टेकल आता है, चैलेंजेस आता है। देखते हैं वो चैलेंजेस कौन सा कौन सा है। सबसे पहले नंबर वन चैलेंजेस में लिखा गया है unsustainable distribution of subsidies to the farmers, credit insufficiency in large scale. आप लोग को बता दूं, ये जो बीपीएल कार्ड, एपीएल कार्ड ऐसे किया गया है, उसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो पाता है। इसके प्रॉब्लम क्या होता है, कुछ गरीब से गरीब लोग पा जाते हैं, नहीं पाते हैं आप लोग का FOOD security, यानी कि जो मिलता है फेयर प्राइस सब में, और अमीर से अमीर लोग पा जाते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट इसमें दिखाई नहीं देता है। अगर प्रॉपर सिस्टम नहीं होगा तो प्रॉब्लम आएगा ही। सेकंड में लिखा गया है excessive and important use of fertilizer leads to depletion of micro organism, जिसको माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी बोलते हैं। आप लोगों को मैं बता दूं, जैसे कि गवर्नमेंट्स ऑफ India ने डिक्लेयर कर दिया रहता है कि एमएसपी, यानी कि कितना पैसा होगा धान का, गेहूं का, वो पहले से फिक्स कर दिया जाता है। और ज़्यादा जब होता है, लोगों ने बार बार क्या करते हैं, प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए फर्टिलाइज़र ज़्यादा यूज करते हैं। तो उससे चलते क्या होता है, ज़्यादा फर्टिलाइज़र यूज करने से जो मिट्टी में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स रहता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स रहता है, वो क्या हो जाता है, लॉस हो जाता है। तो बाद में उन लोगों को प्रोडक्शन के लिए बहुत मुश्किल आता है। और साथ ही साथ में हाइब्रिड खाना हम लोग को हो जाता है, जिसके चलते उसमें न्यूट्रिशन धीरे धीरे कम हो जाता है। किसमें, फूड में न्यूट्रिशन कम हो जाता है। उसके साथ जैसे मैं आप लोग थोड़ी देर पहले बताया, high MSP destroyed cropping pattern, यानी कि लोगों को क्या होता है, ज़मीन में एक बार हम लोग राइस लगाए तो नेक्स्ट टाइम हम लोग को पल्सेस वाला चीज़ लगाते हैं ताकि हम लोग को नाइट्रोजन अच्छा मिल सके, नेक्स्ट टाइम अच्छा फसल हो जाए। यानी कि क्रॉप का जो सॉइल रहता है वो अपना फर्टिलिटी लॉस नहीं करता है।
लेकिन लोग हाई एमएसपी के नाम से क्या करते हैं, क्रॉपिंग पैटर्न में डिस्टर्बेंस ला देते हैं, यानी कि उन लोग एकदम धान ही धान, धान ही धान उसी जगह में लगा देंगे, राइस जो है वो उसके चलते क्या हो जाएगा, क्रॉपिंग पैटर्न में प्रॉब्लम आ जाता है। उसी के साथ साथ consumer dividation is not perfect in which deserving people poor have been excluded from BPL. जैसे कि मैं आप लोगों को पहले बताया हूँ, जो एपीएल और बीपीएल में उन लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, जिसके चलते गरीब तो नहीं पाता है और अमीर पा जाता है, पावरफुल आदमी ले लेते हैं ये सब चीज़ को। तो ये भी एक बड़ा चैलेंजेस है, उसको भी दूर करना चाहिए। साथ ही साथ में insufficient water management has led to water degradation. जैसे कि हम लोग बात कर रहे थे, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में हम लोग फर्टिलाइजर यूज करेंगे तो वो भी वाटर को डिग्रेड करेगा, और ज़्यादा से ज़्यादा भी वाटर को हम लोग यूज करेंगे क्या के लिए, इरिगेशन के लिए, जिसके चलते वो भी डिग्रेड कर देगा किसी को, वाटर को। यानी कि ये बहुत सारा चैलेंजेस है। आप लोग अगर बुक पढ़ेंगे और भी ज़्यादा आप लोगों को चैलेंजेस मिलेगा। मेरे को ये पांच प्रोमिनेंट लगा तो मैं इसमें को लगाया हूँ, आप लोग देख लेना है। मेरे ख्याल से ये चैलेंजेस आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फिर हम लोग पढ़ने वाले हैं मेजर्स, यानी कि चैलेंजेस तो हो गया कुछ कुछ, उसको अगर सुधारेंगे नहीं, गवर्नमेंट ऑफ India उसको सुधारेगा नहीं तो उसको बहुत सारा प्रॉब्लम आएगा। सबसे नंबर वन प्रॉब्लम में क्या है, government should provide proper agricultural infrastructure, credit linkage and also should encourage the use of latest techniques. आप लोगों को बता दूं ये बहुत बड़ा पॉइंट है, आप लोग चाहे तो उसको मर्ज करके दो पॉइंट्स भी बना सकते हैं। ये जैसे कि समझते हैं पहले, यानी कि गवर्नमेंट्स ऑफ India के लोगों के पास एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर पहुंचाना है। एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर से आप लोग को इरिगेशन फैसिलिटी होना चाहिए, प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम होना चाहिए, साथ ही साथ में कोल्ड स्टोरेज वगैरह होना चाहिए जहां रखा जा सके सामान को, आप लोग का फूड ग्रेन्स को। साथ ही साथ में आप लोग मार्केट फैसिलिटी होना चाहिए। ये सब होगा गवर्नमेंट्स के लिए, फार्मर के लिए, तो क्या होगा, फूड प्रोडक्शन में प्रॉब्लम नहीं आएगा। साथ ही साथ में क्रेडिट लिंकेज वगैरह देना चाहिए, लोगों को उधारी देना चाहिए, जो लोन वगैरह देना चाहिए अच्छे से। साथ ही साथ में उन लोगों को कुछ डिस्काउंट भी होना चाहिए। जैसे कि should encourage the use of latest technique, और लोगों को एनकरेज करना चाहिए, खास करके फार्मर्स को लेटेस्ट टेक्निक जो है AGRICULTURE का उसको यूज करे। सेकेंड पॉइंट क्या है, instead of concentrating only on rice और व्हीट, लोग देखिए आप लोगों को बता दो India में खास करके राइस और व्हीट में ज़्यादा एमएसपी रहता है तो लोग उसी को खेती करते हैं। तो इसको छोड़ के फोकस करना चाहिए अदर फूड क्रॉप्स के ऊपर, यानी कि जिस एरिया में जो अच्छा क्रॉप्स हो सके हो सकता है, अदर जैसे कि other food crops which better growth potential in that particular area, protein जो प्रोटीन अच्छे से मिल सके उस एरिया में और अच्छा फसल हो सके उस जगह को देखते हुए हमें उसको फोकस करना चाहिए, गवर्नमेंट से एक चीज़ के ऊपर नहीं करना चाहिए।
इसको भी आप लोग दो पॉइंट करके लिख सकते हैं। Should be on a sustainable basis and also free trade in grains will creates massive employment and reduce poverty in rural area. खास करके गांव के एरिया में लोगों को सस्टेनेबल के सस्टेनेबल डेवलपमेंट के थ्रू उन लोगों को ऐसा प्रोग्राम लेना चाहिए ग्रेन्स में जिसके चलते गांव एरिया में खास करके एम्प्लॉयमेंट दूर हो सके, यानी कि एक के बाद कौन सा क्रॉप्स लगाएंगे, कौन सा क्रॉप्स अच्छा होगा। तो उसमें क्या है, रूरल एरिया में खास करके आप लोगों को क्या दिखाई देता है ना, डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट दिखता है। ये सब दूर हो सकता है कौन सा ना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के माध्यम से अगर किया जाए। फिर क्या है, there has been a, gradual shift from cultivation, यानी कि कल्टीवेशन के लिए क्या है, शिफ्टिंग अच्छे से होना चाहिए, ग्रेजुअल शिफ्ट होना चाहिए कल्टीवेशन, किसके बाद कौन सा किया जाएगा, ताकि मिट्टी का जो सॉइल का क्या हो सकता है, न्यूट्रिशन बचा के रख। आज के लिए इतना ही। अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना है। Thank you for watching Lesson Digest. जय हिंद।